मेरा टॉपिक है शेची खेले कड़िते प्रती मुषपम जिसमें हम खेल खेल में कड़ित सिखा सकते हैं इंट्रेस्ट ना सकते हैं इसलिए इसलिए एडिशन, सब्रेक्शन, मलिटिप्रिकेशन और दिविशन को ज्याद में रखते हुए मॉडल बनाए हैं जिससे बच्चों में इंट्रेस्ट आ सकते हैं इसलिए इसलिए मेरा इडिशन बॉक्स इसमें द्याद देख रहा हुए कि कांटी नमर्स सिखी हुई है जैसा कि 1 है तो 1 में 1 कंचे डाले हुए 6 5 है तो 5 में 5 कंचे डाले हुए 7 है तो 7 में 7 कंचे डाले हुए इसी तरह हम एडिशन सिखा सकते हैं जैसे हम 4 और 5 को एड़ करना है तो 4 को हम कीजेंगे और 5 को आप देख रहोंगे कि यह आ गए है 1 2 3 4 5 6 7 8 और 5 9 4 और 5 को एड़ करेंगे तो आंसर आए का 9 इसी तरह हम एडिशन सिखा सकते हैं जैसे हमें एडिशन करना है तो हमें एडिशन सिखा सकते हैं जैसे की 3-1 means 2 एडिशन होगा अब वह इसी तरह हम एडिशन करा इसमें सिखा सकते हैं जैसे की 3-1 means 2 एडिशन होगा अब आप आप एडिशन कराओ इसमें सिखा सकते हैं सब्सक्राइब देख सकते हैं 18-16 इसी तरह आप इसमें एडिशन और सब्रेक्शन तोनों सिखा सकते हैं अब हमारा नेक्स्ट उप्लेशन मुल्टिप्लेशन की लिए हम इस थार्ड वॉडल है जिसे आपने 32 को 21 से मुल्टिप्लाइ करें इस पर आपने 2 या 3 डिजिट दोनों ले सकते हैं इस टू डिजिट लिए है मैंने आपन 32 मींस 1 2 3 33 में 3 लाइन ट्रोगी फिर 2 1 & 2 लाइन ट्रोगी फिर 21 & 2 लाइन यां ट्रोगी और 1 लाइन यां ट्रोगी फिर हम चैसी आप कांट करेंगे 1 2 3 4 5 6 तो फर्स्ट ये डिजी ठोका वो होगा 6 फिर हम काउंट करेंगे 1,2,3,4,5,6,7 सेकंड डिजी ठोका 7 और लास्ट में 1,2 तो थर्ड डिजी ठोका 2 इसी तरह ही है हमारा मॉल्टिप्लिकेशन का मॉर्डल कम्प्रीट अब हम आगे बढ़ेंगे हमारा चुछा मोड़ा डिजी बोर्ड जिसा कि आप देंगे मेरे इसमें 8 स्टिक्स डाले हुई है जैसे हमारा पास प्रॉब्लम है 11 को 2 से डिवाइड करना है अब 11 को 2 से डिवाइड कैसे करें हम पहले यह स्टिक्स को निकाल लेंगे 11 अब हमारे पास यहां पर वन स्टिक्स है तो हम वन नहीं डाल करके वन को रिमाइंडर मानेंगे और फिर पाइप जो होगा वह कोशेंट होगा इसी तरह यह हम दुसरे भी नंबर का ले सकते हैं अब हम एक और एक्जामपल लेंगे 17 को डिवाइड करना है 3 से तो हम एक कॉलम में 3 स्टिक्स डालेंगे परस्ट कॉलम में 3 सेकेंड में 3 तो हमने त्री डाइजी और यहां पर हमारे पास बच्ची टू तो टू होगा वह रिमाइंडर होगा और फाइप होगा वह पॉशेंट होगा इसी तरह हम डिविजन मॉडल जैसा कि हमने चार ओप्रेशन सिख लिए तो बच्चित होते हैं वह टेस्ट एच्जाम इसके नाप से ड़ते हैं इसलिए आप मॉडल बनाया है जिसे इंट्रेस्ट आ सके इसे इसमें चार ओप्रेशन है एडिशन, सब्ट्रेक्शन, मल्टिपिकेशन और डिविजन, जैसे हमें 2 को मल्टिप्लाइ करना है 2 से, आंसर कितना आएगा एसे जो बच्चे होंगे वो खुद करेंगे उनको भी इंट्रेस्ट आएगा और वो चार ओप्रेशन सीख सकते हैं जैसे मल्टिप्लाइ सिखाया है अब यहां पर हम माइनस सीखा सकते हैं 5 माइनस 2 इक्वल्स टू 3, 5 माइनस 2 होगा वो 3 होगा Thank you very much for watching this video